नमस्कार, स्वागत है आपका news nasha में। लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम जब सत्य डोलता है तो ashok wankhede बोलता है। लाठीचार्ज कहीं भी हो, कोई भी करे, हिंसा कोई भी हो, यदि किसी इंसान का प्राण उसमें चले जाते हैं या मृत्यु हो जाती है, वो बहुत बड़ी हानि होती है, क्योंकि मृत्यु दंड देना ये न्यायपालिका का काम है। जब किसी लाठीचार्ज में किसी की मृत्यु हो जाती है तो फिर वो मृत्यु दंड किस अधिकार से किसने दिया, ये पूछा जाना चाहिए। इसीलिए कानून व्यवस्था को संभालने के लिए जब भी कुछ ऐसी बात होती है तो अक्सर पुलिस पे सवाल उठते हैं, और आज ये सवाल उठेंगे Bihar पुलिस पे, क्योंकि Bihar में आज भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जब सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे तो पुलिस ने पहले वाटर कैनन का उपयोग किया, उसके बाद आंसू गैस छोड़े, उससे भी जब बात नहीं बनी तो लाठीचार्ज किया, और शायद लाठीचार्ज करते समय पुलिस अपना आपा खो गई थी। और फिर जहानाबाद जिले के महामंत्री विजय सिंह को लाठी से चोटें आई, अस्पताल लिए गए और वहां उनकी मृत्यु हुई। उनकी मृत्यु के बाद पूरा भारतीय जनता पार्टी Bihar में आंदोलित है। विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष विधानसभा में जो है विजय, उन्होंने अपने पार्टी के विधायकों के साथ अनिश्चितकालीन धरने पे वहां बैठ गए हैं। पार्टी के सांसद जिन्हें वाई कैटेगरी की सिक्योरिटी थी, जनार्दन बेनीवाला भी पीटे गए हैं, उनको भी पुलिस ने पीटा, वो भी हॉस्पिटल में एडमिट है। कई कार्यकर्ता गंभीर जख्मी हैं। पुलिस वालों पे भी पत्थर फेंके गए और मिर्च के स्प्रे का उपयोग किया गया, उसमें एक मैजिस्ट्रेट भी जख्मी हो गए। डाक बंगले चौराहे पे जब पुलिस ने इस रैली को रोका, मतलब इस जुलूस को रोका, उसके बाद यह हादसा हुआ। अब इसका निषेध तो news nasha भी करता है, क्योंकि आत्मरक्षा में भी जब गोली चलती है तो भी वो कमर के नीचे चलनी चाहिए। पॉइंट ब्लैंक हत्या करने का अधिकार किसी को नहीं।
लेकिन फिर क्या कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए जब राज्य सरकार या सत्ता पक्ष अपील करता है तो क्या विरोध करने वालों को एक दायरे में रह के विरोध करना चाहिए या फिर हमेशा आंदोलन उग्र कर देना चाहिए? क्योंकि कहां कहां सत्य डोला ये मैं अभी आपको बताऊंगा। इस हादसे के बाद पूरे देश के भारतीय जनता पार्टी के नेता टूट पड़े नीतीश कुमार की सरकार पर। कोई नीतीश का इस्तीफा मांग रहा है, कोई तेजस्वी का इस्तीफा मांग रहा है। जेपी नड्डा जी कह रहे हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, कि सरकार की विफलता से बौखलाहट पर, सरकार की विफलता से बौखला बौखला गई सरकार और फिर लोकतंत्र पे हमला हुआ है। नैतिकता भूल गए हैं। Bihar में ये जेपी नड्डा कहते हैं, Bihar में अघोषित आपातकाल स्थिति है, ये चिराग पासवान कहते हैं। उप मुख्यमंत्री पे जब चार्जशीट फाइल हुई है तेजस्वी यादव पे, तो स्वच्छता का प्रमाण देते हुए नीतीश कुमार को उनको बर्खास्त कर देना चाहिए। ऐसे कई स्टेटमेंट जब मैं पढ़ता हूं तब मुझे थोड़ा याद आता है कि ये लोग कितने दोगले हैं। आज एक भाजपा का कार्यकर्ता की मृत्यु हुई, News Nasha ने तो पहले ही उसका निषेध किया और हम फिर से रेखांकित करते इस बात को, किसी भी राजनीतिक दल का कोई भी शहरी, कोई भी मतदाता, कोई भी इंसान, मैं तो यहां तक कहता हूं कि कोई अपराधी भी हो, जब तक उसे मृत्यु दंड न्यायपालिका नहीं देती तब तक उसकी जान लेने का अधिकार किसी को नहीं है। यही संविधान कहता है और यही देश का कानून कहता है। लेकिन फिर ऐसी उदंडता भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य करते हैं, ऐसी उदंडता जब केंद्र सरकार करती है तब जेपी नड्डा जी से लेके चिराग पासवान तक के मुंह पे टेप क्यों लगता है? ऐसा ही विरोध प्रदर्शन, आप तो सरकार पे इस्तीफा मांगने के लिए विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, तो राजनीतिक आंदोलन था, लेकिन इस देश के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर प्रतियोगिता में पूरा जीवन लगा के जिन महिला खिलाड़ियों ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे नाम देश का ऊपर किया हो और जिसका भारत आने पर पूरे देश ने हाथ फैला के स्वागत किया हो, जहां प्रधानमंत्री भी थे स्वागत करने में, जब वो महिला पहलवान अपना शारीरिक शोषण हुआ, इसके लिए न्याय मांगने के लिए जब गुहार लगाती है और आंदोलन करती है, तो उस आंदोलन को जब पुलिस बर्बरता से रगड़ देते हैं, जिन लड़कियों को सर आंखों पे बिठाना था उनको नीचे गिरा के उनके चेहरे पे पुलिस जवान अपने जूते से उन्हें जमीन में घसीटते हैं, उस पर अघोषित आपातकाल क्यों नहीं समझ में आता चिराग पासवान को? जेपी नड्डा जी को लोकतंत्र खतरे में क्यों नहीं आता दिखता? तब तो ये कह रहे थे कि भाई पहले ही पुलिस ने बता दिया था कि निषेध क्षेत्र है, यहां तो आप नहीं कर सकते आंदोलन, क्यों किया? ऐसा ही निषेध क्षेत्र Bihar में भी, पटना में भी घोषित किया था और चौराहे चौराहे पे मैजिस्ट्रेट नियुक्त किए गए थे। उसके बावजूद यदि भारतीय जनता पार्टी लोकतंत्र में विरोध का अधिकार है करके विरोध करती है और चाहती है कि पूरा देश उसका साथ दे, तो भारतीय जनता पार्टी को यह भी बताना होगा कि जहां जहां उनके राज्य है वहां विरोध का दमन क्यों होता है, क्यों मध्य प्रदेश में किसानों पे गोलियां चलती हैं, क्यों हरियाणा में किसान के ट्रैक्टरों के आगे खड्डे खोदे जाते हैं ताकि वो चले नहीं, क्यों 700 किसानों के शहादत के बाद भी इन तमाम नेताओं के मुंह में से आवाज नहीं निकलती। अपना मरा तो दुख होता है, दूसरों के मरने पे आपने तालियां बजाई हैं, मौत का मजाक उड़ाया है। उन संघर्षशील किसानों को आपने चीनी, पाकिस्तानी, खलिस्तानी, आतंकी कहा है, अर्बन नक्सल कहा है। और जो किसान जिस बिल के खिलाफ लड़ रहे थे वही बिल सरकार ने शर्मसार होकर वापस लिए हैं। यहां सत्य डोलता है, इसलिए ashok wankhede बोलता है। विरोध का अधिकार सबको है, तो फिर किसानों को भी है और उन महिला खिलाड़ियों को भी है। आपका राजनीतिक आंदोलन था, महिला खिलाड़ियों का राजनीतिक नहीं, महिला खिलाड़ियों का मान सम्मान के लिए आंदोलन था, जिनने देश का सम्मान विश्व में बढ़ाया हो। आज मैं देवेंद्र फडणवीस को सुन रहा था महाराष्ट्र में, वो कह रहे थे कि 2024 में modi जी का हाथ अपने को मजबूत करना है क्योंकि उन्होंने विश्व में भारत का मान सम्मान बढ़ाया है। तो ये जो हमारी बेटियां, हमारी बहनें थी, इन्होंने जो विश्व में भारत का मान सम्मान बढ़ाया खेलकूद में, उनके मान सम्मान की रक्षा कौन करेगा? ये देश नहीं करेगा तो कौन करेगा? प्रधानमंत्री नहीं करेगा तो कौन करेंगे? गृह मंत्री नहीं करेंगे तो कौन करेंगे?
और आज क्या हुआ? जो आरोप उन लड़कियों ने लगाए थे वही चार्जशीट में फाइल हुए हैं और एक गुंडा जो व्यभिचारी है वो आज BJP का सांसद बनके खुलेआम घूम रहा है। तब आपके जीवा को क्या हो जाता? ये सवाल भाजपा वालों से है। आपको अब अपा-, घोषित आपातकाल पटना में दिख रहा है। पूरे देश में भाजपा शासित राज्यों में अघोषित आपातकाल है। पत्रकारों को जेल में ठूसा जाता है। हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से पत्रकारों को रिहाई मिलती है। हाईकोर्ट स्ट्रिक्चर पास करते हैं। ईडी और इनकम टैक्स के डर से सरकारें बदलवाई जाती हैं। वो लोकतंत्र है। ये सवाल मैं आपके बीच में छोड़ के जा रहा हूं। फिर मैं कह रहा हूं, जिस BJP की नेता की हत्या हुई है, और मैं इसको हत्या बोल रहा हूं, मृत्यु नहीं, क्योंकि पुलिस के लाठी से यदि उसकी मृत्यु होती है तो ये Bihar सरकार द्वारा हुई हत्या है, उसका हम निषेध करते हैं। लेकिन उसका निषेध करने का अधिकार भारतीय जनता पार्टी के उन नेताओं को नहीं है जो बाकी जगह मुंह पे टेप लगा के खाली बैठते हैं। आज इतना ही, फिर आऊंगा कल किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा News Nasha।
आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर।